Hello everyone, this is Nilofer Neha Khan and welcome to our YouTube channel SHIKSHAALAYA। तो आज हम बात करेंगे हमारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध के बारे में बात करेंगे, जो कि 28 जुलाई 1914 में शुरू हुआ और 11 नवंबर 1918 में ख़त्म हुआ। लगभग चार साल ये युद्ध चला और इन चार सालों में जो संकट विश्व पर पड़ा उसका असर ये हुआ कि लीग ऑफ नेशंस बना, अमेरिका के एक शक्ति के रूप में उभरा। तो ये सारी चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और क्या कारण रहे, कॉजेज़ क्या रहे। और दूसरी चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी कि अगर आप इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं तो मैं टर्म्स मैंने इंग्लिश में लिखे हुए भी हैं और मैं बता भी दूँगी, ठीक है। बाकी आपको ईजिली चीज़ें समझ आ जाएंगी, ठीक है। तो प्लीज़ इंग्लिश मीडियम वाले भी हैं तो आप आराम से टॉपिक देखिए, आपको इंशाल्लाह चीज़ें समझ आ जाएंगी। देखिए, एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे ना अपने टॉपिक पर, जो आपका सिलेबस है उसमें आपका रूसी क्रांति, रूसी क्रांति के लास्ट में आपका प्रथम विश्व युद्ध का बहुत जिक्र किया गया है। यहीं अगर बात करें आपके सेकेंड वर्ल्ड वॉर की, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर आपका जो हिटलर के उदय के कारण में का कारण जो था उसी के कारण सेकेंड वर्ल्ड वॉर आपका हुआ, ठीक है। तो ये दो टॉपिक आपके ऐसे हैं ना जो कि हमेशा आपको देखने को मिलेंगे कहीं ना कहीं, है ना। तो इसीलिए मैंने ये कोशिश करी कि आपको इन दो दोनों तीनों टॉपिक्स अलग से सेपरेटली पढ़ा दीजिए। और बात करें लीग ऑफ नेशंस की, जो कि 1st World War के बाद एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन की तरह संगठन बनाया गया, जिसमें कि सारे संगठन चाहते थे कि शांति स्थापित हो सके विश्व में, ठीक है। तो वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं आ, हो है आपके लिए, क्योंकि वो असफल रहा। अगर लीग ऑफ नेशन सफल हो जाता तो आपको सेकेंड वर्ल्ड वॉर देखने को ही नहीं मिलती, ठीक है। तो तीन टॉपिक हम पढ़ेंगे, first world war, second world war और आपका यूएनओ, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय संघ, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और इन तीनों के ही मैं आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करूँगी ताकि आपको ईजिली आप चीज़ों के साथ टैकल कर सकें। देखिए, अगर बात करें प्रथम विश्व युद्ध, देखिए प्रथम विश्व युद्ध अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो पहले जो इस प्रथम विश्व युद्ध को किस नाम से पुकारा जाता था, इसे the great war कहते थे, ठीक है, यानी कि महान विश्व युद्ध कहा जाता था, क्योंकि तब तक लोगों को ये अंदाज़ा नहीं था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गया तब इसे 1st World War कहा गया, ठीक है। तो इसलिए इसे प्रथम विश्व युद्ध कह दिया और वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर को सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है। और दोनों में ही इतना आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक हर तरीके से जो संकट आया था विश्व के ऊपर, वो उसके परिणाम आज भी देखे जा सकते हैं, ठीक है। और यही कारण था कि यूएनओ का उदय हो पाया, ठीक है। कोशिश कर रही हूँ मैं कि आपको सारी चीज़ें ना इंटरलिंक करके पढ़ा दूँ, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें समझने में ज़्यादा आसानी हो। जैसे कि हमने रूसी क्रांति पे पढ़ा था, तो रूसी क्रांति में हमारा जो अक्टूबर क्रांति थी उसमें हमने प्रथम विश्व युद्ध के बारे में थोड़ा सा एक छोटा सा समझा था। लेकिन अब हम इस चीज़ को समझेंगे कि 1st World War आखिर हुआ ही क्यों था। देखिए, एक तो सिचुएशन अगर आप समझ जाएंगे ना, उस टाइम की सिचुएशन क्या थी, तो आपको पूरा वॉर समझ आ जाएगा। और वर्ल्ड वर्ल्ड हिस्ट्री में अगर आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन, रशियन रेवोल्यूशन और नाजिज्म अगर आप पढ़ रहे हैं, इनके साथ आपने वर्ल्ड वॉर वन और टू और यूएनओ ये अगर समझ लिए ना, तो ये मानिए आपका वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर वो वर्ल्ड हिस्ट्री का आपका 90% सिलेबस एक तरीके से हो गया, ठीक है। इन टॉपिक्स के भी आप पे कह रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपकी तैयारी में, ठीक है। तो आप जो प्रथम विश्व युद्ध की जो एक पृष्ठभूमि थी ना, वो कुछ अवधारणाओं की वजह से तैयार हुई, जैसे कि साम्राज्यवाद, राष्ट्रवाद और सैन्यकरण, ठीक है। अब ये ऐसी क्या ऐसी चीज़ थी जो लोग साम्राज्यवाद को या कह लीजिए राष्ट्रवाद को और सैन्यकरण को इतनी महत्वता दे रहे थे। आपको पता है कि जो अफ्रीका और एशिया, ये दो ऐसी जगहें थीं जहाँ पर कच्चे माल की उपलब्धता बहुत थी, ठीक है। और हर राष्ट्र ये चाहता था कि हम पावरफुल, हम शक्ति में रहे, हम पावरफुल हों और हम पावर में रहते हुए चीज़ों को, मतलब एक तरीके से ये जो कॉलोनी बना रहे थे ना, उपनिवेश बना रहे थे छोटे-छोटे गरीब राष्ट्रों को, छोटे राष्ट्रों को, जिन पे जिन पे शासन करने वाले ज़्यादा अच्छे राजा कह लीजिए या फिर कमज़ोर राजा प्रतिनिधि भी थे, ठीक है। इन लोगों के ऊपर जो ये अपना शासन करना चाह रहे थे और किसी ना किसी तरीके से ये ये चाह रहे थे कि ये जो ब्रिटेन है, जो ऑलमोस्ट, ठीक है, पूरे विश्व के ऑलमोस्ट कॉलोनी जिनके कब्जे में थी, इन पे और इनके कब्जे में थी, तो ये किस कारण थी? क्योंकि इनकी सैन्य शक्तियाँ बहुत मजबूत थी। अब ये जो सैन्य शक्तियाँ थी इनके, या कह लीजिए जो सेना थी इनकी इतनी मजबूत थी, तो यही चीज़ें थी जो नए नए राष्ट्र उभरते हुए आ रहे थे वो भी अब इसी प्रतिस्पर्धा में जुड़ गए थे, क्योंकि उस टाइम तक लोगों को ये नहीं पता था और लोगों ने ये भी नहीं सोचा था कि हमारे किसी ऐसे परिणामों से विश्व का क्या हाल हो सकता है। मतलब सब स्वार्थ स्वार्थपूर्ण अपने कार्य को करना चाह रहे थे, ठीक है, अपने स्वार्थों को की पूर्ति करना चाह रहे थे। किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि हम अगर ऐसी चीज़ें करेंगे तो विश्व पर इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जब 1st World War और सेकेंड वर्ल्ड वॉर लोगों ने देख लिया तो लोगों को समझ आ गया। आज आप देखते हो ना कि इतनी इतनी चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन आ, लोग युद्ध नहीं छेड़ते एक दूसरे के खिलाफ। क्यों? क्योंकि इतिहास में एक ऐसी दो घटनाएं हुई हैं जिसने पूरे विश्व को हिला दिया था। जो प्रथम विश्व युद्ध था इसने तो हिलाया ही हिलाया था, लेकिन जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी इसने इस तरीके से चीज़ों को कर दिया था कि आज तक, अभी तक जो लोग थे वो इस चीज़ को बहुत ही पोलाइटली ले, और लोगों को ये चीज़ समझ आने लगी कि लड़कर कुछ नहीं जीता जा सकता, क्योंकि ऐसे ऐसे परमाणु बम का इस्तेमाल किया गया था। जैसे कि आप देखेंगे हिरोशिमा और नागासाकी पे जो बम फेंके गए थे, इनका असर आज भी वहाँ देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें लोगों के लिए एक एग्जाम्पल बन चुकी थी कि हमें विश्व में शांति स्थापित करनी है, और इसी वजह से इन इसी वजह से आज विश्व में यूएनओ को इतना महत्व दिया जाता है। ठीक है, अब देखिए नोट, विश्व इतिहास का यह प्रथम युद्ध था जो इतना व्यापक, विस्तृत और दीर्घ दीर्घकालिक था, मतलब कि इतना बड़ा, ठीक है, और इतना फैला हुआ जिसमें कि ऑलमोस्ट लोग, ऑलमोस्ट देश जो थे वो शामिल थे, और दीर्घकालिक मतलब इतना लंबा चलने वाला, क्योंकि आप देखेंगे तो लगभग लगभग अरबों की संख्या में, लाखों की संख्या में लोग लोग मारे गए। ठीक है, और उस टाइम की सिचुएशन क्या थी, जो आर्क ड्यूक था ना, फ्रांसिस फ्रांसिस आर्क ड्यूक, इसकी जो सरोजेवा में हत्या कर दी गई थी और इसकी वाइफ की, ठीक है, ये एक तत्कालिक कारण था, लेकिन इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या था, लोग ये चाह रहे थे कि किसी भी तरीके से हमारी शक्तियाँ विस्तृत हों, हैं, वो ये नहीं देख रहे थे कि हमारे पड़ोसी देश के लिए वो चीज़ें ख़राब हो सकती हैं, और वो ख़राब चीज़ें हुई हुई भी हमारे लिए भी नुकसान कर सकती हैं। तो यहाँ पर हमारा शुरू होता है, देखिए ये सारी चीज़ें मैंने अभी आपको बैकग्राउंड में बताई हैं, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे ना तो आपको चीज़ें समझ भी आएंगी और आपके नोट्स भी बन जाएंगे। तो अगर हम बात करें विश्व युद्ध की, तो यूरोप है ना दो गुटों में बट चुका था। कौन कौन से, एक था मित्र राष्ट्र और दूसरा था केंद्र की शक्तियाँ। ठीक है, और मित्र राष्ट्र में कौन कौन था, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन। ठीक है, स्टार्टिंग में ये तीन ही थे, फिर उसके बाद अमेरिका दो हज़ार उन्नीस सौ सत्रह में आया था। केंद्र शक्तियों में कौन कौन था, जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी, ओटोमन साम्राज्य और बुल बुल्गारिया। ठीक है, गैरिया। तो जो फर्स्ट वर्ल्ड की जो शुरुआत मानी जाती है ना, वो इस तरीके से मानी जाती है कि जो आपसी गुटबंदी हुई ना लोगों के बीच में, जैसे कि आपने जब फर्स्ट वर्ल्ड पढ़ते हैं तो ट्रिपल ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटेटे दोनों के ही बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो ये जो गुट बनाए गए थे ना, ये गुटों ने एक तरीके से ये कर दिया था कि ये गुट किस लिए बनाए थे, सैन्य ये सुरक्षा के लिए, सुरक्षा संधि भी इन्हें कहा जाता है, कहीं लिख लीजिएगा। ये जो गुट बनाए थे ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटिटी, ये जो थे ये सुरक्षा गुट थे। ठीक है, सुरक्षा संधियां थी। अब क्यों, क्योंकि सबको ये अब जो जो उस टाइम पे उभरती हुई शक्तियां थी, जैसे कि नए नए जर्मनी था, ठीक है, ऑस्ट्रिया हंगरी था, इटली था, ये क्या, ये नए नए इनकी अर्थव्यवस्था नई नई उभर रहे थे ये विश्व में। ठीक है, ब्रिटेन तो पहले से ही था, फ्रांस, रूस, और ये इन्होंने भी अपने आपस में समझौते कर लिए। अब ये समझौते कैसे थे? इन संधियों में सुरक्षा संधि क्या थी कि अगर कोई भी देश इन पर हमला करता है तो दूसरा जिससे संधि हुई होगी तो वो उनकी हेल्प करेगा, उसके अगेंस्ट लड़ाई करेगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा कारण था विश्व युद्ध के होने का, ठीक है। तो कौन-कौन सी थी? ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटिटी। अब इसमें जो क्वेश्चन आपसे पुटअप होता है ना, तो क्वेश्चन इस तरीके से पुटअप होता है कि या तो इस तरीके से पूछ लेते हैं कि ट्रिपल अलायंस के सदस्य कौन-कौन थे, या तो तीनों के नाम नहीं देंगे मुख्य, हम्म, और एक इनमें से कोई दे देंगे, ठीक है, जो दूसरे संधि के लोग होंगे, जैसे कि ब्रिटेन, फ्रांस, रूस दे दिया, उसमें उसमें तीन ऑप्शन में, और फिर एक ऑप्शन में दे देंगे जर्मनी, कहेंगे कि त्रिपक्षीय त्रि, ट्रिपल एंटेटी में कौन शामिल नहीं था। इस टाइप के क्वेश्चन आपके देखने को मिलते हैं, ठीक है। और, और तत्कालिक कारण क्या थे? आर्क ड्यूक और उसकी जो वाइफ थी, ठीक है, उन दोनों की जो हत्या कर दी गई थी, वो एक अपने आप में शर्मनाक बात थी कि एक प्रिंस की ऐसे हत्या कर दी गई, ठीक है। और जो हत्या करने वाला था वो भी 19 साल का एक नागरिक था, और उस टाइम पे आपको पता हो तो उस टाइम पे ना 20 साल के व्यक्ति को सज़ा दी जाती थी, मतलब 19 साल इन सबको तब नाबालिग इस तरीके से समझा जाता था, 20 साल से ऊपर के जो व्यक्ति होते थे उन्हें ही सज़ा दी जाती थी। तो इस वजह से उसे सज़ा भी, फांसी की सज़ा नहीं दी गई, ठीक है, फांसी की सज़ा नहीं दी गई। तो कहीं ना कहीं ये जो ऑस्ट्रिया है ना, उसके वो तो इस चीज़ से कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट हो ही हो ही गया था। और दूसरी चीज़ ये थी कि ऑस्ट्रिया ने सर्बिया को अड़तालीस घंटे का टाइम दिया कि आप जो ये जिस भी व्यक्ति ने या फिर जिस भी संगठन ने ये कार्य किया है उसे, उससे मतलब उसका जो भी आपको करना है वो करिए और 48 घंटे के बीच में हमें जवाब दीजिए। अब ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के सामने 10 शर्तें रखी, ठीक है, 10 में से 8 तो सर्बिया ने मान ली लेकिन 2 नहीं मानी, ठीक है। इसी के यही कारण हुआ कि जो सर्बिया था, सर्बिया ने 2 शर्तें नहीं मानी, जिसकी वजह से जो ऑस्ट्रिया था, ऑस्ट्रिया ने 28 जुलाई 1914 में ब्रिटेन के खिलाफ युद्ध की, ओ सॉरी, सर्बिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। अब ये घोषणा कर तो दी, अब जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो सुरक्षा संधियाँ हुई हुई थी आपस में, अब देखते ही देखते अन्य राष्ट्र भी अपने गुटों गुटों का गुट का समर्थन करने के लिए इस विकराल युद्ध में शामिल हो गए। और कहीं ना कहीं सबका अपना एक स्वार्थ भी था, जिसमें कि औपनिवेशिक कंट्रीज जो थी या कह लीजिए जो राज्य भी थे उन्हें भी शामिल होना पड़ा जाने अनजाने में, ठीक है। तो यही एक ऐसी दुर्घटना थी। और हाँ, इसमें जो मोस्ट इसमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात थी ना वो ये थी कि अभी तक जो था ना वो अमेरिका नहीं शामिल हुआ था, ठीक है। अगर आप DSSB का दो हज़ार सोलह या फिर I don't know कि कौन सा वाला पेपर मैंने देखा था, उसमें अगर आप देखेंगे तो उसमें एक क्वेश्चन आया था कि अमेरिका 1st World War में कब शामिल हुआ, ठीक है। तो अमेरिका दो हज़ार उन्नीस सौ सत्रह में शामिल हुआ था, मतलब अभी तक जो अमेरिका था वो सिर्फ युद्ध, वो वेपन्स दे रहा था, हथियार सप्लाई कर रहा था, ठीक है, और कई चीज़ें दे रहा था, लेकिन खुद उस तरीके से विश्व युद्ध में शामिल नहीं था। लेकिन 1917 में अमेरिका भी मित्र राष्ट्रों की तरफ से शामिल हो गया। इसे लिख लीजिए, 1917 में मित्र राष्ट्रों की तरफ से संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में, अमेरिका शामिल हो गया। क्यों? क्योंकि जो अमेरिका अपने अपने देशवासियों से बहुत प्यार करता है और ये जो आपसी ये जो विश्व युद्ध चल रहा था इसमें अमेरिका के जो सेना, जो नागरिक थे इनको भी नुकसान हुआ था, जिसकी वजह से ऐसी चीज़ें देखने को मिली। अब जहां अमेरिका ने जैसे ही इसमें एंट्री ली, वहाँ जर्मनी अपने आप, मतलब ये कह लीजिए मित्र राष्ट्रों का, मित्र राष्ट्रों का पल्ला जो था ना वो भारी हो गया। और जो केंद्र शक्तियाँ थी जैसे कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया, ऑटोमन एम्पायर, ये क्या हुआ, ये थोड़ी थोड़ी कमज़ोर पड़ने लगी। क्यों कमज़ोर पड़ने का कारण ये भी था ना कि जो अर्थव्यवस्था थी वो जर्मनी की बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी इस टाइम तक, क्योंकि लोगों ने सोचा नहीं था कि ये, ये जो युद्ध है वो चार साल खिंच जाएगा, ठीक है, लोगों ने ऐसा सोचा नहीं था। लेकिन इस युद्ध ने आर्थिक लोगों की जो है ना आर्थिक स्थिति को बहुत ख़राब कर दिया था, ठीक है। अब युद्ध का क्या परिणाम हुआ ये देखिए। युद्ध का परिणाम क्या हुआ कि आर्थिक परिणाम, राजनैतिक परिणाम और तत्कालिक परिणाम क्या क्या हुआ, ठीक है, ओ सॉरी सामाजिक परिणाम। अब आप एक चीज़ देखेंगे ना कि युद्ध के दौरान है ना आर्थिक बहुत क्षति हुई, जैसे कि ब्रिटेन और जर्मनी, इनकी जो आय का है ना सिक्सटी परसेंट हिस्सा जो था वो युद्ध में ही जा रहा था, जिसकी वजह से इनके आम नागरिक जो थे उन पे बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा महंगाई, बहुत ज़्यादा, एक तो शारीरिक स्थिति तो ख़राब हो ही रही थी लोगों की युद्ध लड़ लड़ के, और जो जान माल से कह लीजिए जो लोग मरे उनका तो उनका तो हिसाब ही ढंग से नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो रिकॉर्ड्स में दिया जाता है और जो एक्चुअल होता है उसमें काफ़ी फ़र्क आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जर्मनी और आपका ब्रिटेन, इनका सिक्सटी परसेंट हिस्सा जो था ना अर्थव्यवस्था का, वो आपका इसमें चला जाता था, हथियार खरीदने में, युद्ध में लड़ने में, ठीक है। और राजनीतिक परिणाम क्या हुए कि कई ऐसे जो राजवंश थे वो समाप्त हो गए, जैसे कि रूस के, रूस में जो निकोलस था, निकोलस द्वितीय, उसका भी साम्राज्य खत्म हो गया। जर्मनी के केसर विलियम, ठीक है, और ऑस्ट्रिया के सम्राट, ठीक है, ओटोमन साम्राज्य के सुल्तानों का पद, पद हट गया। मतलब ये चार ऐसी जगह थी, वो चार ऐसे साम्राज्य थे जो कि प्रथम विश्व युद्ध के समय खत्म हो चुके थे, ठीक है। तो इन्हें कहीं लिख लीजिएगा। और सामाजिक कारण क्या हुआ कि महिलाओं की स्थितियों में परिवर्तन आया। कैसे, देखिए, सारे मर्दों को तो कह दिया गया कि वो युद्ध में जाएं, हैं। अब जब जो आदमी थे वो सारे जब युद्ध लड़ने जाएंगे तो उनके पीछे कोई जो जैसे कि और जो ऑफिस वर्क है, जो और चीज़ें थी, वो कौन करेगा, तो उनमें भूमिका निभाई महिलाओं ने, जैसे कि कारखानों में काम करना, दफ्तरों में काम करना, ऐसी ऐसी जगह काम करना, ठीक है, जहाँ सिर्फ अभी तक जो आदमियों का वर्चस्व था, ठीक है, ठीक है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले, प्ले किया इन लोगों ने, इन सब चीज़ों ने प्रथम विश्व युद्ध में, ठीक है। और महत्वपूर्ण संधियाँ, देखिए ये दो संधियाँ ज़रूर पूछी जाती है, ज़्यादातर सेवर्स की संधि पूछी जाती है, ठीक है, सेवर्स की संधि और आपका न्यूली संधि, ठीक है। तो ये दोनों संधि याद रखिएगा। प्रथम विश्व युद्ध में जो इम्पोर्टेंट संधियाँ हुई थी, कौन कौन सी हुई थी, न्यूली संधि और आपका सेवर्स की संधि, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कि अन्य महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या-क्या हुए, जैसे कि लीग ऑफ नेशन का गठन हुआ। मैंने आपको बता दिया कि राष्ट्रीय संघ की स्थापना की गई। अब इसकी स्थापना जो की गई थी उन्नीस सौ बीस में की गई थी, ठीक है, दस जनवरी, दस जनवरी उन्नीस सौ बीस में की गई, ठीक है। क्यों? क्योंकि ऐसे जो ये विश्व में इतना बड़ा युद्ध हुआ था, इसे कहीं लोगों को अब डर लग गया था कि ऐसी चीज़ें दोबारा ना हो पाए, ठीक है। अब इसीलिए लीग ऑफ नेशंस की स्थापना की गई उन्नीस सौ बीस में, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि लीग ऑफ नेशन ये बुरी तरीके से हाँ, मतलब विफल हुआ था, ठीक है। और महिलाओं की स्थिति में, जैसे कि मैंने आपको बताया, महिलाओं की स्थितियों में परिवर्तन आ चुका था। और अमेरिका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो था कि अमेरिका एक विश्व के, विश्व शक्ति के रूप में उभर चला था। क्यों? क्योंकि जब अभी तक दो उन्नीस सौ सत्रह में, सत्रह तक जो विश्व युद्ध था वो ऐसे ही चल रहा था, कोई किसी का एक का पल्ला भारी नहीं था। लेकिन जैसे ही अमेरिका ने मित्र, मित्र राष्ट्रों की तरफ से एंट्री ली तो वहाँ पर मित्र राष्ट्रों का पल्ला अपने आप ही भारी हो गया। और यही कारण हुआ कि अमेरिका एक विश्व शक्ति के रूप में उभर कर आया, ठीक है। राष्ट्र संघ प्रथम विश्व युद्ध के बाद विकसित एक अंतर्राष्ट्रीय राजनैतिक समूह था जिसका गठन देशों के बीच विवादों को सुलझाने के लिए दस जून, दस जनवरी नाइनटीन, नाइनटीन ट्वेंटी को इसका गठन किया गया। और किसके तहत किया गया था? पेरिस शांति सम्मेलन में किया गया था। तो आप, आपको पता चल गया होगा कि इसके बीच में ये जो चीज़ें हुई थी ना, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी, ठीक है। और आपसे इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि महिलाओं के प्रथम विश्व युद्ध में महिलाओं की स्थितियों में क्या परिवर्तन आए। तो परिवर्तन क्या है कि महिलाएं अब जो सारा जो आदमियों का जो काम था ना, वो अब महिलाओं के कंधों पे आ चुका था। महिला, लोगों ने सोचा नहीं था कि महिलाएं इतना अच्छा उभर के निकलेंगी, इतना अच्छे से काम स-, कर, काम चीज़ें संभालेंगी। तो यहीं से ही महिला सशक्तिकरण की भी एक शुरुआत मानी जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि फेमिन, फेमिनिज्म की शुरुआत भी यहीं से मानी जाती है, ठीक है। तो ये सारे एक कारण जो थे ना, ये प्रथम विश्व युद्ध के हुए। और यहाँ से और इसके बाद के क्या परिणाम हुए कि अमेरिका एक विश्व के शक्ति के रूप में उभरा, जर्मनी पे वर्साई की संधि, जर्मनी देखिए प्रथम विश्व युद्ध में जैसे कि मैंने आपको हमारा जो चैप्टर था रशिया क्रांति, रशियन रेवोल्यूशन जो था, उसमें मैंने आपको बताया था कि सारी जो प्रथम विश्व युद्ध जो जर्मनी पे ही थोप दिया गया था यहाँ पर, और वर्साई की संधि ही एक एकमात्र एक कह लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल था जो कि द्वितीय विश्व युद्ध और हिटलर जैसे इंसान का उदय हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें देखने को ऐसे मिली कि विश्व में अगर शांति स्थापित करना चाहते हैं तो हमें सबको मिलकर ही कोई ना कोई कार्य करना पड़ेगा, वरना अदरवाइज हम सारी चीज़ें नष्ट कर देंगे। जैसे कि आपको पता है हिरोशिमा और नागासाकी, आज भी इनका असर देखने को मिलता है। तो ये चीज़ तो बहुत अच्छे से लोगों से को समझ आ गई थी कि विश्व में लड़ाई लड़कर या युद्ध एक दूसरे के खिलाफ करके ऐसी नहीं किया जा सकता। और इसी यही कारण हुआ कि लीग ऑफ नेशन की शुरुआत हुई, लेकिन ये बहुत बुरी तरीके से विफल रहा, ठीक है। क्यों? हाँ, इसकी विफलता के भी कारण ये थे ना कि इसने काफ़ी अच्छे अच्छे जो देशों से डॉक्टर्स सब तो इकट्ठे कर लिए थे, लेकिन इसकी खुद की एक सैन्य शक्तियाँ नहीं थी, सैन्य सेना नहीं थी, जिसकी वजह से ये विफल हो पाया, ठीक है। क्योंकि अगर इसके पास खुद की अगर सेना होती तो शायद हमें दूसरा वर्ल्ड वॉर देखने को मिलता ही नहीं। लेकिन चीज़ें इतनी ख़राब हो चुकी थी कि 1st World War ने दूसरे वर्ल्ड वॉर की स्थितियों को उत्पन्न कर दिया था, ठीक है। और ये जो वर्साई की संधि थी इसने कहीं ना कहीं सेकेंड वर्ल्ड वॉर को जन्म दे दिया था। अब यहीं से हम नेक्स्ट टॉपिक अपना कौन सा पढ़ेंगे, द्वितीय वर्ल्ड वॉर, ठीक है, द्वितीय <laughs> विश्व युद्ध, सॉरी, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हम पढ़ेंगे इसके बाद, और उसके बाद मैं आपको पढ़ा दूंगी यूएनओ वाला, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा ना, हमारा इंटरलिंक हो जाएगा सारी चीज़ें, तब हमें ज़्यादा इजी, इजी वे में चीज़ें समझ आ जाएंगी। और रही बात इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो मैं आपको आ, या तो मैं Telegram पे क्वेश्चंस शेयर कर दूंगी आपसे, जैसे मैं अभी करा रही हूँ, ठीक है, या फिर मैं आपको आ, कोई वीडियो ही प्रोवाइड कर दूंगी जिसमें कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके 1st World War के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, चाहे वो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन वाले हों या फिर कॉन्सेप्ट पे हों या फिर असेस एंड रीजनिंग वाले हों, सब पे हम बात करेंगे। मैंने कोशिश की है कि बहुत अच्छी चीज़ें मैं आप तक पहुंचा सकूं, लेकिन फिर भी अगर कुछ रह गया होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगी कि आपके सारे डाउट को क्लियर कर सकूं। वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.